Hello friends, welcome in our YouTube channel free self study. आज हम डिस्कस करेंगे GK के वन लाइनर क्वेश्चन जो आपके हर TGT EXAM के लिए बहुत ही IMPORTANT है। इवन अभी बच्चे हरियाणा पुलिस के एग्ज़ाम की PREPARATION में लगे हुए हैं और ये क्वेश्चन इस एग्ज़ाम के लिए भी बहुत ही हेल्पफुल होंगे। सो हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारा पार्ट वन है और भारत का राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह, इसमें हम इसके थर्टी टू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। भारत का राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, ये सभी को पता है। और इसका डिजाइन तैयार किसने किया था? पिंगली वेंकैया ने। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के किस उपन्यास से लिया गया है? आनंद मठ से लिया गया है। क्वेश्चन थ्री है, भारत के राष्ट्र कवि हैं मैथिली शरण गुप्त। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात है थ्री इस टू टू। ये क्वेश्चन पहले भी कलर के एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्र ध्वज के बीच में स्थित चक्र में तीलियों की संख्या कितनी होती है? चौबीस होती है। क्वेश्चन सिक्स है, संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को अपनाया था। राष्ट्रीय ध्वज का जो प्रारूप है उसको बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। भारत का राष्ट्रीय ध्वज गीत क्या है? हिंद देश का प्यारा झंडा। राष्ट्रीय ध्वज के बीच स्थित चक्र का रंग होता है नीला। शक संवत का प्रारंभ हुआ अठहत्तर ईस्वी से कनिष्क के शासनकाल में। भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। और अगर हरियाणा का राजकीय खेल पूछा जाए तो वो कुश्ती है, तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है बारह नवंबर को, डॉक्टर सलीम अली की जन्मतिथि के दिवस के रूप में। राष्ट्रीय गान का अंग्रेजी अनुवाद रविंद्रनाथ टैगोर ने किया था, उन्नीस सौ उन्नीस में किया था, मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया शीर्षक के रूप में। भारत की राजभाषा है हिंदी, भाग सत्रह के अनुच्छेद थ्री फोर थ्री के अनुसार। भारत का राष्ट्रीय सूचना पत्र या दस्तावेज है श्वेत पत्र। भारत का राष्ट्रीय वाक्य है सत्यमेव जयते। भारत का राष्ट्रीय राज चिन्ह है अशोक चक्र। संविधान सभा ने तिरंगे को आम नागरिकों को ससम्मान फहराने की अनुमति दी थी छब्बीस जनवरी दो हज़ार दो को। भारत ने राष्ट्रीय चिन्ह को अपनाया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। भारत का राष्ट्रीय गान है जन गण मन। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, ये सभी को पता है। तो राष्ट्रीय गान के रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर और राष्ट्रीय गीत के रचयिता हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। अगर इनमें से राष्ट्रीय गीत के बारे में पूछा जाता है तो कई बार बच्चे रविंद्रनाथ टैगोर पे आंसर लगा देते हैं, बट वो गलत होता है। इसलिए जब भी आप एमसीक्यूज में क्वेश्चन पे टिक करो तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है कि हमारे हमसे राष्ट्रीय गान या राष्ट्रीय गीत किसके बारे में पूछा गया है।
क्वेश्चन है, राष्ट्रगान का सर्वप्रथम प्रकाशन भारत विधाता शीर्षक से हुआ था 1912 में तत्व बोधिनी पत्रिका में। राष्ट्रीय गीत को लिखा गया था उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ बयासी में आनंद मठ उपन्यास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रगान को राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था 24 जनवरी 1950 को और राष्ट्रीय गीत को कब अंगीकार किया गया था? 26 जनवरी 1950 को। ध्यान रखना, राष्ट्रीय गान का पूछा जाए तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, राष्ट्रीय गीत को 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम गाया गया था अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में और राष्ट्रीय गीत के प्रथम गायक थे पंडित ओंकारनाथ ठाकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत का अंग्रेजी में अनुवाद किया था श्री अरविंद घोष ने। विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ था अट्ठावन ईस्वी में। भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर आधारित है शक संवत पर और शक संवत अठहत्तर ईस्वी से स्टार्ट हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। राष्ट्रीय कैलेंडर को अपनाया गया था 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, राष्ट्रगान को सर्वप्रथम गाया गया था 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता अधिवेशन में। राष्ट्रीय गीत तथा राष्ट्रगान को गाने में लगा समय है राष्ट्रीय गीत में पैंसठ सेकंड और राष्ट्रीय गान में बावन सेकंड, ये याद रखना है। राष्ट्रीय गान पूछा जाए जन गण मन तो उसमें बावन सेकंड और राष्ट्रीय गीत क्या है वंदे मातरम, उसमें sixty five second. Thanks friends for watching and please like share and subscribe our channel.